देश के पाँच राज्यों में होने वाले विधानसभा चुनाव पर सबकी नज़र टिकी हुई है। यहाँ मुख्य मुकाबला देश की दो राष्ट्रीय पार्टियों, भारतीय जनता पार्टी और Congress के बीच में है। ऐसे में ये सीधी लड़ाई जो भाजपा और Congress के बीच में होने वाली है, ये आगामी 2024 के लोकसभा चुनाव की दशा और दिशा तय करेगी। हमारे साथ Congress पार्टी के राष्ट्रीय सचिव Virendra Singh Rathore है। वीरेंद्र सिंह जो है राजस्थान में सह प्रभारी भी हैं Congress के, और तमाम जो चुनावी कैंपेनिंग है, टिकटों का वितरण है, उसको लेकर गहनता से अध्ययन कर चुके हैं राजस्थान का। हमारे साथ Virendra Singh Rathore हैं, उनसे जान लेते हैं। सबसे पहले तो जानना चाहेंगे कि अभी जिस तरह का पाँच राज्यों में चुनाव है, उसको किस तरह देखती है Congress पार्टी?
देखिए, पाँच राज्यों का चुनाव जो है वो हर एक हर एक राजनीतिक दल गंभीरता से चुनाव को लेता है। वैसे ही भारतीय राष्ट्रीय Congress हर एक राज्य के अंदर बहुत गंभीरता से चुनाव लड़ रही है और मुख्य राजनीतिक दल के रूप में एक अहम भूमिका के अंदर Congress, भारतीय राष्ट्रीय Congress है। और जिस प्रकार के रुझान देखने को मिल रहे हैं, हमें पूरी उम्मीद है, चाहे वो छत्तीसगढ़ की बात हो, चाहे वो मध्य प्रदेश की बात हो, मिज़ोरम की बात हो, तेलंगाना के अंदर बहुत ही बेहतरीन तरीके से पार्टी का कमबैक हुआ है। भाजपा वहाँ लड़ाई के अंदर नहीं है। रीजनल पार्टीज़ के साथ सीधा मुकाबला जो है वो Congress का है और चौंकाने वाले नतीजे आपको तेलंगाना में देखने को मिलेंगे। और उसी प्रकार से राजस्थान का सह प्रभारी होने के नाते मैं कह सकता हूँ कि सरकार के खिलाफ जो एंटी इनकम्बेंसी का माहौल बनता है पाँच वर्षों में, वो बिल्कुल भी एंटी इनकम्बेंसी राजस्थान के चुनाव के अंदर Congress पार्टी के खिलाफ नहीं है। और टिकट वितरण का जो प्रोसेस है वो भी हमारा चल रहा है। मुझे पूरी उम्मीद है जिस प्रकार से ईमानदारी से लोगों की सेवा राजस्थान के अंदर Congress पार्टी ने की है, मुझे पूरी उम्मीद है कि जनता पुनः अपना आशीर्वाद जो है Congress को देगी। और वो मिथक कि एक बार Congress की सरकार और एक बार भाजपा की सरकार राजस्थान के अंदर एक बड़ा मिथक है, उस मिथक को इस बार तोड़ने का काम भारतीय राष्ट्रीय Congress राजस्थान में निश्चित रूप से करेगी।
राठौर जी, जिस तरह से अभी चुनावों के लिए टिकटों की घोषणा हो रही है, राजस्थान में अभी तक करीब करीब एक तिहाई टिकटार्थी आपने घोषित किए हैं, लेकिन उसके बाद जो विरोध आता है पार्टियों में, चाहे वो बीजेपी के स्तर पे हो, क्योंकि मध्य प्रदेश में हमने देखा कि काफ़ी उग्र रूप से प्रदर्शन किया, राजस्थान में क्या इतना विरोध है टिकट को लेकर?
देखिए, समाचार पत्रों के माध्यम से, सोशल मीडिया के माध्यम से आप देख सकते हैं कि एक तरफ जिस दिन से भाजपा ने अपने कैंडिडेटों की सूची जारी की तो हर जिले में भाजपा के नेताओं के को भारी विरोध का सामना करना पड़ा। उनके प्रदेश अध्यक्ष के पुतले जगह-जगह फूकने लगे। और एक तरफ Congress ने अभी तक छिहत्तर कैंडिडेट डिक्लेयर किए, किसी भी सीट के ऊपर कोई विरोध Congress के किसी भी कैंडिडेट का नहीं है। उसका एक मुख्य कारण है, भाजपा आज अहंकार के अंदर डूबी हुई पार्टी है और मोदी जी के नाम के ऊपर भाजपा राजस्थान के अंदर भी चुनाव लड़ने का काम कर रही है।
भारतीय जनता पार्टी में एक ऐसा मिथक बन चुका है कि मोदी जी के नाम के ऊपर किसी भी कैंडिडेट को चुनाव लड़ाएँगे तो वो जीतने का काम करेगा। इस प्रकार की सोच भारतीय जनता पार्टी की राजस्थान के अंदर है। जब ये सोच किसी भी राजनीतिक दल में उत्पन्न होती है तो सबसे ज़्यादा उत्पीड़न जो है इस अहंकार के चलते लोकल कार्यकर्ताओं का होता है, लोकल लीडर्स का होता है, जो टिकट की मांग कर रहे होते हैं। इसलिए भाजपा ने इसी नीति के चलते हुए बड़े सीनियर लीडर्स के टिकट को टिकटों को काटने का काम किया और ना केवल उनकी टिकटें काटी बट परंतु उनको 300 300 400 400 किलोमीटर दूर चुनाव लड़ने के लिए भेज भेज दिया गया, जहाँ उनका भारी विरोध का सामना भारतीय जनता पार्टी के लोगों को करना पड़ रहा है। और ख़ास तौर पे आपने देखा होगा कि उनके केंद्रीय केंद्रीय मंत्रियों को और सांसदों को भी भारतीय जनता पार्टी को चुनाव के अंदर उतारना पड़ा। जो सिटिंग सांसद है, जो लोकसभा के अंदर परफॉर्मेंस दे रहा है, उसको अगर आप विधानसभा का चुनाव लड़ने के लिए भेजते हैं, इसका मतलब ये स्पष्ट है कि आपके पास लोकल लेवल के ऊपर कैंडिडेट्स की शॉर्टेज है, लोकल लेवल के ऊपर नेताओं की कमी है। आपको सांसदों को मजबूरी वश विधानसभा का चुनाव लड़ाना पड़ रहा है। और ये केवल राजस्थान में ही नहीं, ये हर राज्य के अंदर भाजपा ने किया है, जिसका भारी विरोध भाजपा के लोकल कार्यकर्ताओं ने ना केवल किया और उस और वो विरोध जो है वो कहीं ना कहीं भारतीय जनता पार्टी को नुकसान कराएगा। और, और कारण विरोध का कारण भी जो है वो अहंकार है, क्योंकि कार्यकर्ताओं की आवाज़ ना सुन करके उनके ऊपर नेताओं को थोपने का काम जो भारतीय जनता पार्टी कर रही है, मुझे लगता है कि भाई वो बड़ा फैक्टर भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ पाँचों राज्यों के चुनाव में रहेगा।
राठौड़ जी, विरोध विरोध की आप बात कर रहे हैं राठौड़ जी, विरोध तो कहीं ना कहीं जिस तरह से गहलोत सरकार के बीच है कि जो सचिन पायलट हैं उनके भी आपस में गतिरोध रहते हैं। क्या टिकट वितरण में इस तरह की कोई खींचतान अभी तक सामने आई है? यदि है तो Congress किस तरह से निपटेगी उसको?
देखिए, जो Congress के अंदर जो थोड़ा बहुत गतिरोध हमारे नेताओं के अंदर था वो इशू बेस्ड था। उस इशू के ऊपर Congress पार्टी ने काम किया और आज हमारे तमाम नेता एक मंच पर एकत्रित हैं। दो दिन पहले आपने देखा होगा कि प्रियंका जी की रैली दौसा के अंदर हुई, जहां सचिन पायलट जी ने और अशोक गहलोत जी ने प्रदेश की जनता को आह्वान किया और Congress को जिताने के लिए आह्वान किया और टिकट वितरण के सारे प्रोसेस के अंदर बहुत ही सहज तरीके से सभी नेताओं ने आपसी सहमति बना करके विनिंग क्राइटेरिया को फोकस करके टिकट डिस्ट्रीब्यूशन का हमने फॉर्मूला तय किया, जिस पे हमारे सभी नेताओं की सहमति है, कोई गुटबाजी नहीं है। बिल्कुल जो कैंडिडेट विनिंग है, चाहे वो किसी भी किसी भी लीडर का समर्थक हो, उसको हमने टिकट देने का काम किया है। इसलिए मैं समझता हूँ कि आपने देखा होगा कि छिहत्तर टिकटें अभी तक Congress पार्टी की डिक्लेयर हो चुकी हैं।
एक इंस्टांस भी पूरे राजस्थान के अंदर विरोध का स्वर पूरे राजस्थान में देखने को नहीं मिला होगा, जबकि भाजपा के कार्यकर्ता सड़कों पर अपने प्रदेश के अध्यक्ष का, केंद्र के नेताओं का ज़बरदस्त विरोध और प्रदर्शन कर रहे हैं।
राठौर जी, एक बात और है कि जिस तरह से अभी मुकाबला जो होगा वो सीधा सीधा जो टक्कर है वो Congress और बीजेपी के बीच में है। वहाँ जो लो क्षेत्रीय जो पार्टी है राजस्थान में, उनकी कोई ज़्यादा भूमिका हालांकि अभी नहीं है, लेकिन हरियाणा से एक पार्टी जो है अभी राजस्थान में गई है, उसका कितना असर देखते हैं कि जेजेपी कितना कमाल कर पाएगी?
देखिए, वैसे मुझे, मैं किसी व्यक्तिगत राजनीतिक दल पे या नेता पे कभी जीवन में टिप्पणी नहीं करता हूँ, पर क्योंकि राजनीतिक सवाल आपने मुझसे पूछा है तो वहाँ ठीक है, कभी जीवन में टिप्पणी नहीं करता हूँ, पर क्योंकि राजनीतिक सवाल आपने मुझसे पूछा है तो वहाँ ठीक है, जेजेपी ने एक रैली सीकर ज़िले के अंदर करके अपनी कोशिश की है ज़मीन को तलाशने की, परंतु राजस्थान का मतदाता बड़ा जागरूक मतदाता है। जननायक जनता पार्टी जहां ना केवल हरियाणा के अंदर अपना जनाधार खो चुकी है और राजस्थान के अंदर वो ठीक है, एक कोशिश उन्होंने की, पर कोई जनाधार उनका राजस्थान के अंदर नहीं है। मुझे नहीं लगता कोई सौ या दो सौ वोट से ज़्यादा कोई कैंडिडेट अगर वो उतारेंगे भी तो वो वो राजस्थान में लेने का काम करेगा।
आम आदमी पार्टी कुछ कर पाएगी?
देखिए, आम आदमी पार्टी की प्रेजेंस राजस्थान के अंदर आज के दिन में नहीं है। लगभग पूरे राजस्थान का मेरा दौरा पिछले दो महीने में हुआ है, मुझे कहीं प्रेजेंस जो है आम आदमी पार्टी की देखने को नहीं मिली।
राठौर जी, हरियाणा की आप राजनीति लंबे समय से कर रहे हैं, एक बात दो बात जो मुख्य रूप से पूर्व सीएम भूपेंद्र सिंह हुड्डा कई मंचों से उठा चुके हैं, एक तो कास्ट सेंसस को लेकर उन्होंने बार बार दावे किए हैं कि कास्ट सेंसस होना चाहिए। दूसरा एक बड़ा इशू जो है कि वो चार जो डिप्टी सीएम बनाने की बात कर रहे हैं, क्या Congress ये जो जिसको कहें कि एक तरह का एक्सपेरिमेंट ये हरियाणा में करना चाहती है या बाकी राज्यों के लिए भी इस, इस तरह की कोई प्लानिंग है Congress की?
देखिए, हर एक राजनीतिक दल जो है वो डिप्टी सीएम अपनी अपनी सरकारों में अनाउंस करते हैं। आपने मौजूदा सरकार में भी देखा होगा, तो कहीं ना कहीं हरियाणा में भी भारतीय जनता पार्टी ने जेजेपी के डिप्टी सीएम को बनाने का काम किया। तो अगर हमारे कोई सीनियर लीडर्स ने कोई डिप्टी सीएम बनाने की बात की है तो निश्चित रूप से कहीं ना कहीं वो आ, उनकी बात से पार्टी को बल भी मिलता है और पार्टी को ताकत भी मिलती है। और इतने लीडर्स, सीनियर लीडर्स जब कोई बात कहते हैं तो मैं समझता हूँ सोच समझ के कहते हैं।
हरियाणा जैसे स्टेट में चार डिप्टी सीएम, राजस्थान, मध्य प्रदेश जैसे बड़े जो स्टेट्स हैं उनमें तो फिर संख्या ये ज़्यादा हो जाएगी।
देखिए, आप हिंदुस्तान की पॉलिटिक्स को समझने का काम कीजिए। हिंदुस्तान की पॉलिटिक्स पॉलिटिकल साझेदारी जो है वो अलग अलग समाज की उसको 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 आधार मान के चलती है। तो मैं समझता हूँ कि अगर सामाजिक न्याय की अगर हम बात करें तो बहुत सारे समाज ऐसे हैं जिन समाजों को प्रतिनिधित्व नहीं मिल पाया। तो जब आप अपनी कैबिनेट का फॉर्म करते हैं तो इस बात का भी ध्यान रखते हैं कि सामाजिक न्याय उस कैबिनेट के अंदर दिखे। तो अगर डिप्टी सीएम बनाकर भी हम कोई सामाजिक न्याय साधना चाहते हैं तो मैं समझता हूँ इसमें कोई गलती नहीं है।
तो फिर तो कास्ट सेंसस भी ठीक है।
क्या सेंसस बिल्कुल ठीक है, क्योंकि कास्ट सेंसस आज हम आरक्षण की बात करते हैं, चाहे वो बैकवर्ड क्लासेस का आरक्षण है, चाहे वो हमारे एससी समाज का आरक्षण है, चाहे वो इकोनॉमिकली वीकर सेक्शंस का का आरक्षण है, तो किसको किस आधार पर और कितना आरक्षण मिलना चाहिए वो निश्चित रूप से देश में तभी तय हो पाएगा जब हमारे पास कास्ट के आंकड़े होंगे। अभी तक हम अंदाजों के हिसाब से आरक्षण की प्रक्रिया को लागू कर देते हैं, परंतु अगर जातिगत आंकड़े विभिन्न जातियाँ और विभिन्न धर्म जो है वो हमारे देश की संस्कृति भी है और हमारे देश की पहचान भी है, और अगर हमारे पास कोई सही आंकड़े हमारी देश में रहने वाले लोगों के विभिन्न जातियों के विभिन्न धर्मों के आते हैं तो उसमें मैं नहीं समझता कोई गलत है, और वो एक ठोस आधार भी बनेंगे कि किस प्रकार से किन लोगों को हमें जो समाज के आखिरी पायदान पर बैठे हैं उन्हें किस प्रकार से हमें समाज की मुख्य धारा में लेकर के आना है, चाहे वो आरक्षण के माध्यम से लेकर आना हो या अन्य किसी माध्यम से लेकर के आना हो। तो जातिगत जनगणना जो है वो निश्चित रूप से देश के अंदर की जानी चाहिए। तो और सबके अनुपात के अनुसार हर एक चीज़ के अंदर भागीदारी सुनिश्चित हो, इस को आधार बना करके जातिगत जनगणना मैं समझता हूँ देश के लिए आवश्यक है।
राठौर जी, उम्मीद तो आप कर ही रहे हैं कि स्वाभाविक है कि राजस्थान में दोबारा से Congress की सरकार जो है रिपीट हो, लेकिन बात आंकड़ों की करें कि क्या कुछ अपेक्षित है कि बीजेपी कहाँ स्टैंड रहेगी, कितनी सीटों पे रहेगी, Congress कहाँ तक पहुंचेगी?
देखिए, ये तो चुनाव के नतीजे आने के बाद ही हम लोग सटीक तौर पे कह सकते हैं। हमारा फोकस आज के दिन में सबसे बड़ा फोकस ये है कि एक तो हमारे जो कैंडिडेट्स हों वो बिल्कुल परफेक्ट हों और जीतने वाले कैंडिडेट्स को टिकट मिले। दूसरा, जो सरकार ने पिछले पाँच वर्षों में बेहतरीन काम किए हैं, लोगों के जीवन में एक बड़ा परिवर्तन Congress की नीतियों के माध्यम से जो सरकारें हमारी Congress की सरकार लेकर के आई है, उन नीतियों का प्रचार प्रसार आम आदमी तक पहुँचे और उनका लाभ भी नीतियों का आम आदमी तक पहुँचे। इन दो मुख्य बिंदुओं के ऊपर हमारा फोकस है। और मुझे लगता है कि जिस प्रकार से हम कैंडिडेटों की प्रक्रिया कर रहे हैं, चयन की प्रक्रिया कर रहे हैं, Congress की पाँच साल की सरकार की उपलब्धियों के माध्यम से निश्चित रूप से Congress पुनः जो है वो रिपीट करेगी।
तो बिल्कुल ये Virendra Singh Rathore थे, Congress के राष्ट्रीय सचिव हैं और राजस्थान के सह प्रभारी, जिन्होंने दावा किया है कि राजस्थान में एक बार फिर जो है Congress की सरकार बनेगी। हालांकि उन्होंने यहाँ एक और साफ करा कि जिस तरह से जेजेपी राजस्थान में गई है उसका कुछ ज़्यादा असर इन चुनावों में नहीं होगा। मुकाबला जो है बीजेपी के साथ जरूर होगा, लेकिन सरकार कहीं ना कहीं एक बार फिर राजस्थान में Congress की बनेगी। ये दावा Virendra Singh Rathore का है। करनाल से महेंद्र सिंह, India News haryana.